दोस्तों, आज दिनांक 30 मई वर्ष 2021 को मैं आपका अपना दोस्त मित्र भाई हेम प्रकाश बागड़ी आप लोगों के बीच में पुनः प्रस्तुत हूँ। हम भारतीय देश के नागरिक कहलाए जाते हैं दोस्तों। आज हमारे भारतीय देश की दुर्दशा वो है कि न्यूयॉर्क टाइम्स नाम के एक अखबार ने, जो विदेशी अखबार है, ये बताया है कि भारत में सरकार की लापरवाहियों के कारण 42 लाख लोगों की डेथ हुई है, जबकि सरकारी आंकड़े ये बताते हैं कि मात्र भारत सरकार ने तीन लाख का ही आंकड़ा मौत का जनता को बताया है। अब सवाल ये उठता है दोस्तों कि उन्होंने जिस भी सर्वे के आधार पर 42 लाख लोगों के मरने का दावा किया है, सरकार उसे डिनाई क्यों नहीं कर रही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाकर? ये बहुत बड़ा सवाल है दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सरकार कहे कि अखबार ने किस आधार पर लिखा है और अपने ही देश के लोग जब इस बात पर सरकार से सफ़ाई मांगने का प्रयास करते हैं तो सरकार उनके पीछे लग जाती है। छोटी से छोटी बातों पर केस लगा दिए जाते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश हमारा भारत, और आज उस भारत देश के अंदर लोकतंत्र की हत्या भी हो रही है। जो सरकार से सवाल पूछेगा वो देशद्रोही हो जाएगा। दोस्तों, मैं किसी पार्टी का समर्थन नहीं कर रहा। मैं अपने देश से प्रेम करता हूँ और मैं हर पार्टी के नेताओं से कहता हूँ, जिससे जनता नहीं संभल रही, जिससे कुछ नहीं हो पा रहा, कृपया करके वो इस्तीफा दे। आप लोग इस्तीफा भी तो नहीं दे रहे हैं। क्या कर रहे हैं देश के अंदर? एक इंसान की ज़िंदगी कितनी कीमती होती है। यहाँ लाखों लोग मर रहे हैं, कोई ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। हर इंसान एक दूसरे पर ज़िम्मेदारी डाल रहा है। दोस्तों, मेरा पूरे भारत देशवासियों से यह आग्रह है कि हम सबको एक होकर अब खुद ही देश चलाने का बीड़ा उठाना पड़ेगा। हम कब तक पार्टी प्रेमी या नेताओं की भक्ति में लीन रहेंगे? हर भारतीय आज अलग अलग पार्टियों में शामिल होकर एक दूसरे के खून का प्यासा हो चुका है। कोई देश की बात नहीं करता, कोई सामाजिकता की बात नहीं करता। अगर आपने देश हित में किसी के लिए आवाज़ उठा दी तो आप देशद्रोही हो जाएँगे। अगर आपने किसी पार्टी के झंडे के नीचे रहते हुए उस पार्टी पर सवाल उठा दिया तो आप पार्टी विरोधी हो जाएँगे। पहले इस देश में ये नहीं था दोस्तों, नेता आलोचना सुनकर खुश होते थे। आज तो आलोचना करना अपराध के बराबर है। कहा इस भारत देश को सोने की चिड़िया कहा जाता था, बताया जाता था किसी युग में भारत देश के अंदर दूध की नदियाँ बहती थी, आज लाशों की नदियाँ बह रही है। सोने की चिड़िया तो छोड़िए दोस्तों, एक आदमी को पेट भरने के लिए सरकार चार किलो राशन देती है महीने में राशन कार्ड पे। चार किलो, एक आदमी चार किलो आटा खाएगा पूरे महीने में। क्या कहें दोस्तों? अभी मैंने एक ताजा रिपोर्ट देखी कि भारतीय खजाना जब से नई सरकार बदली है, भारतीय खजाने में इजाफा हो गया। भारतीय खजाना आज तक इतना नहीं भरा था जितना अब भर गया। फला फला खबर, फला फला खबर, तो वो पैसा कब निकलेगा देशवासियों के लिए? जागिए दोस्तों, पार्टी भक्ति से ऊपर उठिए, देशभक्ति करिए। जय हिंद, जय भारत।